पुराने केबल लाई से बिजली की चिंगारे उठने से घास फुस से बनी जोपडी में आग लग गई आग ने अपना विक्राल रूप धारड कर लिया आग की लपटों को देख गाउ में हड़कम मच गया गाउं के लोगों ने जब तक आग पर काबू पाया तब तक ग्रहस्ती का समान जल कर खाव हो गया इंदरगर थनरशेत्र की कनिकपूर बरसाती डेरा गाउं में राकिश्ट पुत्र केदार अपनी ग्रहस्ती का समान छोपडिम रखे थी बिजली के चिंगारी से आग लग गई आग के लप्टों ने अपना विक्राल रूप धारण कर लिया आग के लप्टों को देख गाउं में हड़कम मच गया आनन फानर में लोगों ने आग बुझाने का काम किया जब आग पर काबू पाया गया तब तक ग्रेश्वामी का घरेलो समान कपड़ा चरपाई अनाज सहीद करिब 10 सजार के नग्रिश चमेद ग्रहस्ती का समान जल कर खाप हो गया गाउं के लोगों ने इसके सुचना इंदर कर पुलिस को दी आग की सुचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची गाउं के लोगों ने बड़ी मर्शकत कर आग बुझाई आग बुझाने पर गाउं के लोगों ने राहत की सांस ली कथ नान ही आक जह करते जाहे हैं कटराध का रजी तो करते डान पर सिरेट करने दो में लुटहिये जाहный इस भीतोλο है कि विसा दो हुँ है जाता दीखनी, आज सकते हो सब देग्स जाता जाता नकाल ना जी खुल देख, खुल देख, खुल खोला देखाते तो तब जल वोचे था पुलिस आरी जेतरों तो कर दिनों कंप्लेट जो दिखना आग देंगे पपी वाइफ राके सिंग गिराम कनिकपुर के रहने वाली हैं इनकी पूरी गिरस्ती जल करके राख हो चुकी है इसके अंदर घर के खाने के लिए साधन एबाम पैसे जेवरात सब जल करके राख हो चुका है यहां पर गाउं के सारी भीर्डी ने इक खटा आओकर कि इसको आपको काबू में कर लिया है आप थोड़ा वास सही जाओ दोटो कर लिए जाओ आपको कर लिए रोपिया भोटो कल लिए